हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारी चैनल इंफो गॉर्मेंट चोब्स प्रतोसना आपर मिल्ट्री इंजिनिर्रिक सर्विस के अंदर नई भरती 2023 को लेकर बड़ा अपडेट यहां पर ओफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है पोश्ट यहां पर 5660 के सम्थिंग पो वाले तो दोस्तों MES के अंदर काफी सालों के बाद में वेकंसी आई है लास्ट वेकंसी 2015-16 के अंदर आई थी यहां पर उसके बाद में 2022 में स्टेंडिंग ओर्डर जारी किया गया था कि कितने वेकंसियों पर पदों पर भरती होनी है बट वेकंसी नहीं आई थी इसी पर यहां पर 2023 में भी एक Notification जारी किया गया है वह हम देख लेते हैं तो सब्सक्राइग के लिए भी तो यहां पर जो Notification जारी किया गया है जिसमें आप देख सकते हो आपका जो लेटरी बेजा गया है डीजी प्रीज की एच हाईड़कॉर्टर मिलिटरे इंजिनरिंग सर्विस New Delhi से यहाँ पर यह लेटर भेजा गया है समन्दित कमांड को हाईड़कॉर्टर आपकी South कमांड, East कमांड, West कमांड और Center कमांड और North कमांड और South Western कमांड सभी को यहाँ पर यह लेटर भेजा गया फोर काइंड अटेंस ओफ सी ई कमान तो यहाँ पर देख तो डिस्ट्रिबूशन ओफ वेकेंशी रेक्रुमेंट येर दोहजर तेज़, दोहजर तेज़ के अंदर यहाँ पर किस प्रकार से भरती के लिए वेकेंशी है वो डिस्ट्रिबूट की गई है किस प्रकार से यहाँ पर बाती गई है वो इसमें यहाँ पर बताया गया है इस नोटिस में और इसमें आपको बता दू कुछ वेकेंशी है वो एससी करवाती है कुछ वेकेंशी से यहाँ पर सी ई कमांड है और direct recommend यानि कि open भरती सभी के लिए जो खुली भरती होती है सीधी भरती जिशे बोल सकते हैं वो यहाँ पर कितने पदों पर होगी और कौन इसको करवाएगा वो यहाँ पर इसमें पूरा बताया गया है देख सकते हो सबसे नीचे mate की है concerned CWE to whom the vacancies have been allotted by CE command एज पर recruitment section तो यहाँ पर यह वेकेंसी है उसी command को अलोट की गई है मेट की जो कि यहाँ पर उनके दुवारा करवाई जाएंगे बेसिकली दोस्तों एक बार आपको थोड़ा न बता दो knowledge के लिए कि जो military engineering service है वो यहाँ पर जो भारत की बारते सेना की जो यहाँ पर चावनिया रहती है जो आपके आसपास में भी होंगी तो उन चावनियों को maintenance रखना उन चावनियों के अंदर सारी परकार की सुविधाएं है उसो चारो रूप से करना चाहे वो electrical की चीज़े हो electrical supply बगएरा हो electrical की जो complaints है वो हो या फिर आपका जो civil related हो civil की जो complaints है civil की जो आपकी काम है इसके बाद में mechanical की भी यहाँ पर है water pump बगएरा की काम है यह सारे चीज़े मतलब सुचारो रूप से जो आर्मी के जो चावनियों है जो कोलोनिया है उनमें हाँ पर चलती रहें इसके लिए यह service है इसको military engineering service किया नाम दिया गया और यहाँ पर यह भारतिये बार्द सरकार के अंडर ही आती है आपको बता दूँ और आपको यह भी मैं बता दूँ कि जो military engineering service है इसके इंदर जो भरती होंगे चाहे आप मेट पे हो चाहे आप junior engineer हो चाहे आप किसी पोस्ट पे भरती हो यह यहाँ पर एक civilian भरती होंगे इनको यहाँ पर जो army की जो facility मिलती है जो यहाँ पर जो सेनिकों को जो facility मिलती है वो पूरी facility इनको नहीं मिलती है इनको कुछ faculty ही यहां पर जो आर्मी वाली हैं मिलती हैं, जाशे कि 아पका कैंटेन काड की ही हम बात करें तो वो यहां पर आपको grocery यारी की जो घरका समान जो होता है उसके use काड उता है जब्कि जो liquor जो आपका ऐलकोहल वाला जो card होता है वो इनको नहीं मिलता है इस प्रकार से pension है वो नहीं pension जो परणाली है वो यहाँ पर मिलते है जो civilian की center government employees को मिलती है वो मिलती है ना कि जो यहाँ पर senico को old pension जो पुरानी pension परणाली है वो मिलती है वो नहीं मिलती है तो इस प्रकार से कुछ difference है civilian के अंदर और army के अंदर तो यह में इस है बट इसमें basically main difference यह भी है कि army के अंदर आप यहां पर 15-20 साल के बाद में retirement हो जाते हो बट इसके अंदर यह 60 साल की नोक्री है, 60 साल तक आप जोग कर सकते हो otherwise यहां पर आपकी choice है तो अब इसमें कितनी vacancy होने वाली हाइट यह वालों की और कब तक notification है वो भरती के लिए forum भरवाए जाएंगे वो हम इस वीडियो में भी बताएंगे आपको सबसे पहले अगर हम बात करें आपकी जो vacancy है इसकी तो यहां पर mate की vacancy की खास करके हमने इस वीडियो में बात की है तो देख सकतो mate की जो आपकी direct recruitment के तहट 4303 vacancy है और DCRE के तहट 1133 vacancy है जो कि CE command है वो यहां पर conduct करवाएगा आपका देख सकतो अलग-अलग category wise इसमें vacancy दी गई है सबसे ज़्यादा vacancy किस command में है आपकी लगबग लगबग यहां पर जो आपका डबलू सी कमाड वेश्ट कमाड जो मुंबई वाला एडिया है उसके अंदर सबसे ज़्यादा vacancy है बाकि आप all over इंडिया यहां पर इसमें ब्राश्पर भी ले सकते हो जहां जहां पे इनकी आपर जो ब्रांसे से इन्य उनिटे से वहां पि आप इसके तो यह पर थोतल 4303 generate देन की दार ही जाएएंगी और स्चार्व ब्रमीन के तरह आरा सो है का 물ेंशी यहां पर जो पहले कि कब तक ये वेकेंसी आएगी कब तक क्या कुछ इसका प्रोसीजर होगा और क्या कुछ इसमें सेलरे मिलने वाली है यूँकि अगर आप अभी से त्यारी करना स्टार्ट करते हो तो ही यहां पर आपका सेलेक्शना वो स्टीक्योर होगा 2016-17 के अंदर जो वेकेंसी आए थी उसके बारे मैं आपको बता दूँ कि वो वेकेंसी उस टाइम में ओफलाइन फोर्म आये थे ओफलाइन अग्जाम होई थी और यहां पर सारा कुछ जो चीज़े है वो ओफलाइन होई थी बट अभी हाँ पर 7-8 सालों में काफी कुछ चें बट अब यहां पर आपको पता है बेरुजगारी यहां पर किस हिसाब से क्या कुछ चल रहा है तो डिफिलेटली जो वेकेंसी आएंगी वो ओनलाइन आएंगे और ज्यादा संका में फोर्म भरे जाएंगे तो हो सकता है अग्जाम भी आपकी ऑनलाइन हो अग्जाम का पै है आपका जो मैठ है इनके अंदर जो आगती है वो इंग्लिस ही प्राइविटी दी जाती है हिंदी के बजाए क्योंकि यहां पर यह आपके आर्मी के टचरिया में होती है तो इंग्लिस आप मान सकते हो 25 प्चेश के यह आपका नॉर्मली सलेवस रढने वाला जो की में आईटे मांगा जाएगा आईटे वाली जो कि आप समझ सकते हो नेवी ट्रेडमेंट की जो भरती आई थी इसी परकार से यहां पर यह भरती आएगी तो इसमें आईटे वालों को काफी बेनिफिट मिलने वाले हैं तो उनके लिए अच्छी ख़बर हो सकती है क्योंकि एक तो कंड़ेट कम संक्या में फोर्म भरेंगे आईटे वाले कम होते हैं कंड़ेट नॉर्मल कंड़ेट के मुकाबले और उनका यहां पर चोड़ा सा कट ओफ वो भी कम हो जाएगा इसे बजाए से बात करें अगर सेलरी की दोस्तों जादा डिटेल में हम नहीं जाएंग पर अब बहुता है जिसका बेसिक वह 18,000 रुपई से स्टार्ट होता है 18,000 बेसिक है आपका बता दूँ जिसके ओपर डियरेंस अलाउंस मिलता है महंगाई बहता है जो की वरतमान जब मैं वीडियो बना रहा हूं इस नमें 42% रेट्स हैं तो 42% अगर आप महंगाई बहता है तो देख सकते हैं लगके 7-8,000 आपका महंगाई बहता है वो बन जाता है 25,000 तो आपका डिये पलस आपका बेसिक जो 18,000 है वही बन गया इसके अलावा आपको कहां पर जो मिलती है इस पर डिपेंड करता है अगर आपको मुंबई में जो मिलती है तो आपको 54 रुपई अच्छारे भी मिलेगा इसके बदन ट्रांस्पटर लामस वगेरा वो भी मिलता है यानि कि अगर आपको सोट तरीके पे हम अगर बताएं तो अगर आपके पोस्टिंग वो मेट्रो सिटी में होती है दिल्ली है मुंबई है चन्नई है बैंगलोरो कॉलकता यहां पर अगर जो सेल्डि है वो 30 पलस यहां पर हो जायेगी अगर आपने क्वार्टर जो सरकारी आवास है वो नहीं लिया है अगर आप आवास लेते हो तो वही आपकी 25 to 28 के के सम्थिंग आपकी सेल्डि हो जाएगी नॉर्मली आप अगर छोटे एरिया में जाते हो जो की चांसेंस कमी ही है क्योंकि लगबग जो चावनी है वो बड़े एरिया में होती है बर छोटे में भी होती है तो उसमें आपका जो सेल्दी है वो 27 से 28,000 रुपे बीन अक्वार्टर के अगर आप क्वार्टर लेते हो तो वही आपका 25,000 रुपे बन जाएंगे क्योंकि छोटे हैं वहाँ पर 36,000 रुपे अचारे मिलता है और फिर जो नॉर्मली गाउं में होती है चावनिया उसके अंदर 18,000 रुपे अचारे हो दिया जाता है वर्तमार रेट के अनुसार बाकी ये टाइम आने पर भड़ता भी रहता है बाकी लिटेल से ह और बाते करते रहेंगे चलंगो सब्सक्राइब कीजिए कोई भी डावड़ों नीचे कमेंट कीजिएगा धन्यवाद जहिन जीए भारत